वेलकम स्टूडेंट, सब्सक्राइब कीजिए medical guide यूट्यूब चैनल और पाइए medical related latest update. So उम्मीद है सभी स्टूडेंट अच्छे होंगे। आज हम इस video में हम बात करने वाले हैं BSc nursing, paramedical, GNM ANM के fees refund के बारे में। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, पिछले बहुत दिनों से मुझ मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि सर आखिरकार हमारी fees refund कब होगी, बहुत दिन हो गए। तो स्टूडेंट इस video को कंप्लीट देखिए, इसमें fees refund से संबंधित पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। इसके बाद में और कोई video आपको देखना नहीं पड़ेगा। तो स्टूडेंट ए टू जेड इस video को देखिए, आपको पूरी सच्चाई का पता चल जाएगा कि आखिरकार पीछे कहानी क्या चल रही है, ये लोग fees refund क्यों नहीं करते टाइम पर, क्या पूरी प्रोसेस रहती है fees refund की। तो इस video को कंप्लीट देखिए, आपको पूरा पता चल जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट काफ़ी दिनों से कमेंट कर रहे थे, तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ कमेंट के माध्यम से कि कितने सारे स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको मैं दिखाता हूँ स्टूडेंट्स। सो स्टूडेंट आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए रामस्वरूप पांचाल पिछले साल का GNM का fees refund कब आएगा। और आगे चलते हैं तो यहाँ पर देखिए, प्लीज़ कोई भी काउंसलिंग मत करवाना, पिछले काउंसलिंग के टेन के यानी कि दस हज़ार रुपये अभी भी नहीं आए। अगला और देखिए कमेंट, बहुत सारे कमेंट आए हुए हैं, पिछले साल की फीस अब तक refund क्यों नहीं है, अभी बहुत टाइम हो गया है। और सारे और देखना कमेंट, यानी कि कमेंट बड़े बड़े कमेंट सेक्शन में आप कितने भी कमेंट उठा सकते हो। तो स्टूडेंट आपके साथ कितना बड़ा धोखा हो रहा है पूरी video में जानकारी मिलने वाली है। तो यानी कि आपकी यदि आप चाहे आपने काउंसलिंग करवाई नहीं करवाई, चाहे आप आगे एडमिशन लेना चाहते हो, प्लीज़ इस video को कंप्लीट देखिए, क्योंकि इस video में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल video रहने वाला है। क्योंकि यदि आप भी आगे काउंसलिंग कराओगे तो आपके लिए भी बहुत ज़रूरी होगा। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर इसके बारे में पूरी प्रोसेस। सो स्टूडेंट काउंसलिंग के जनरल प्रोसेस के बारे में थोड़ा मैं बताता हूँ, फिर आपको बताता हूँ fees refund के बारे में। देखिए काउंसलिंग के जनरल प्रोसेस कब ये क्या है कि मान लो चाहे BSc nursing हो, चाहे आपका GNM हो, चाहे आपका paramedical हो, आजकल तो इनमें बंद कर दिया, लेकिन पूरी आपको video देखनी है। इन कोर्सेज की काउंसलिंग करवाने के लिए आपको दस हज़ार रुपये यहाँ पर पे करने पड़ते थे। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, काउंसलिंग करवाने के लिए तो यहाँ पर दस हज़ार रुपये स्टूडेंट को पे करने पड़ते थे। और काउंसलिंग करवाने के बाद में यदि उनको कॉलेज मिल जाता था तो दस हज़ार रुपये जो है फीस में इंक्लू जो है इंक्लूड हो जाते थे, या फिर यदि उनको कॉलेज नहीं मिलता तो फिर वो दस हज़ार रुपये वापस आ जाते। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं आपको यह बता देना चाहता हूँ, जिन स्टूडेंट्स को कॉलेज मिल जाता है उनका तो ये फीस में यहाँ पर उनका तो यहाँ पर ये फीस में इंक्लूड हो जाता है, यानी कि जो भी जिस भी कॉलेज मिलती है उनको फीस में इंक्लूड ये टेन थाउजेंड रुपये हो जाते हैं। लेकिन जिनको कॉलेज नहीं मिलती है उनको यहाँ पर वेट करना पड़ता है। तो स्टूडेंट मैं तो ये समझता हूँ इन्होंने पूरा जो है इनकम का स्रोत इसे मान रखा है, एजुकेशन को भी सरकार को इसके आवाज़ उठानी चाहिए इसके लिए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट लगभग एक एक साल हो गया उनकी fees refund नहीं होती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये लोग यहाँ पर देखिए काउंसलिंग के लिए टेन थाउजेंड रुपये ले ले लेते हैं, लेकिन काउंसलिंग का पूरा शेड्यूल भी यहाँ पर जारी कर देते हैं, लेकिन उसमें ये नहीं बताते हैं कि आपकी फ़ीस रिफंड है वो कब होगी। तो स्टूडेंट काफ़ी सारे स्टूडेंट की फ़ीस रिफंड होती है, काफ़ी सारों की नहीं होती है स्टूडेंट। तो सबसे पहले इनका सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, जब भी काउंसलिंग आपकी फ़ीस रिफंड होती है तो ये न, कोई भी नोटिस है वो जारी नहीं करते। आपका आपके पास सिंपली एक ईमेल आ जाता है जिसमें पता चल जाता है आपकी आई या नहीं आई। तो स्टूडेंट इनका मतलब है कि किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर देखिए अभी तो फ़िलहाल ये जो काउंसलिंग की जो फ़ीस की प्रोसेस है वो फ़िलहाल बंद हो चुकी है। तो जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, क्योंकि अभी साढ़े पाँच सौ रुपये ये लोग लेने वाले हैं, क्योंकि इनको पता चल गया है कि सभी स्टूडेंट्स को पता चल गया है कि यहाँ पर फीस है वो रिफंड वापस नहीं आएगी, पूरी पोल इनकी खुल चुकी है। तो यहाँ पर इसलिए इन्होंने जो है फ़ीस की जो काउंसलिंग की फ़ीस है वो इन्होंने यहाँ पर घटा दी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, काउंसलिंग की फ़ीस इन लोगों ने यहाँ पर जो है घटा दी है, लेकिन इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा काउंसलिंग की फ़ीस घटाने में। काफ़ी सारे स्टूडेंट खुश रहेंगे कि अब हमें दस हज़ार रुपये पे नहीं करने पड़ेंगे, लेकिन इन्होंने क्या किया इस बार दस हज़ार रुपये कॉलेज की फ़ीस यहाँ पर बढ़ा दी है स्टूडेंट। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, इनको किसी भी प्रकार से ये लॉस नहीं होता है, क्योंकि टेन थाउजेंड उधर कॉलेज की यहाँ पर फीस है इन्होंने बढ़ा दिया। देखिए अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। सो स्टूडेंट ये देखिए इनका आपको पूरा पता चल जाएगा, क्योंकि ये लोग फीस रिफंड तो करते हैं नहीं, इनको ये सोच रहे हैं कि स्टूडेंट को क्या पता चलेगा, स्टूडेंट किससे शिकायत करेंगे। काफ़ी सारे स्टूडेंट करते भी नहीं है, क्योंकि टेन थाउजेंड ये आएंगे तो आ जाएंगे, नहीं आएंगे, काफ़ी ने आज छोड़ दिए। तो इनको पता चल गया कि अब स्टूडेंट काउंसलिंग भी नहीं करवाएंगे क्योंकि हम रिफंड तो करते हैं नहीं। तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, काउंसलिंग की फ़ीस घटा दी है, केवल पाँच सौ रुपये काउंसलिंग की फ़ीस कर दी है स्टूडेंट। लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है कि ये लोग लॉस में जाएंगे? ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पर ऊपर देखिए, ये देखिए इन्होंने ये भरपाई जो काउंसलिंग वाली भरपाई है इससे करने लगेंगे तो इनका काम इससे चलने लगेगा। तो स्टूडेंट वेरी सेमफुल है ये। तो स्टूडेंट्स को यदि आपको काउंसलिंग की फ़ीस रिफंड करनी है तो एक काउंसलिंग शेड्यूल जारी करते समय इन्हें एक निश्चित डेट देनी चाहिए कि इस डेट को आपकी जो है काउंसलिंग की फ़ीस है वो वापस आ जाएगी। लेकिन डेट तो यदि आप ये डेट देंगे तो इनकी पोल खुल जाएगी स्टूडेंट्स, आपको पता है। तो ये मैं भी नहीं बता सकता कि फ़ीस रिफंड होगी या नहीं होगी, क्योंकि इन लोगों को यहाँ पर पोल खुल चुकी है, इसलिए यहाँ पर इस बार काउंसलिंग की फ़ीस चाहे bsc nursing में भी पहले ऐसा होता था स्टूडेंट्स दो तीन साल पहले टेन थाउजेंड रुपये लेते थे, लेकिन वहाँ पर भी आपको पता है पोल खुल गई तो वहाँ पर भी बंद कर दी, और GNM anm में बंद कर दी, शायद paramedical में इस बार भी बंद हो जाएगी, क्योंकि इस बार एडमिशन होंगे दो हज़ार बाईस तेईस के लिए स्टूडेंट्स।
सो स्टूडेंट ये देखिए पूरा शेड्यूल काउंसलिंग का ये जारी करते हैं कि दस हज़ार रुपये इन ये तो जारी करते हैं कि दस हज़ार रुपये है जो कब तक जमा कराएंगे, लेकिन ये नहीं करते कि रिफंड कब होंगे। ये ऐसा क्यों स्टूडेंट इनको करना चाहिए कि दस हज़ार रुपये वापस कब आएंगे, ताकि स्टूडेंट्स को सचेत हो सके कि काफ़ी सारे स्टूडेंट तो कमेंट करें कि अब आएंगे नहीं, दस हज़ार रुपये मत ख़राब करो। तो स्टूडेंट ये सोचना चाहिए इनको। तो अभी तो इन्होंने बंद कर दी है जो है काउंसलिंग में टेन थाउजेंड रुपये की, लेकिन इनको सोचना चाहिए जिन भी स्टूडेंट्स को, जिन भी स्टूडेंट्स मैं मुख्यमंत्री से आग्रह करता हूं इस video के माध्यम से, सबसे पहले सभी जो bsc nursing वाले स्टूडेंट हैं, GNM anm वाले सभी स्टूडेंट जो भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि यह आपके लिए ही है स्टूडेंट, क्योंकि यह video पहुंचेगा तभी तो आपकी फ़ीस रिफंड हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनकी अभी भी फ़ीस है वो रिफंड नहीं हुई, तो ताकि उनकी फ़ीस रिफंड हो जाए, क्योंकि आगे तो ये मामला होगा ही नहीं, क्योंकि अभी आपको पता पाँच सौ रुपये लेते हैं रिफंड, जो कि रिफंड नहीं होती है। ये अभी जिन भी स्टूडेंट्स की फ़ीस अटकी हुई है, काफ़ी सारे डीमोटिव हो रहे हैं, तो आप जल्दी से जल्दी फ़ीस जारी कर, जो भी इस बड़ा अधिकारी या कोई भी इस video को देख रहा है तो प्लीज़ स्टूडेंट्स की फ़ीस जारी कीजिए। जैसा कि मैंने अभी आपको कमेंट में दिखाया कि काफ़ी मेहनत से स्टूडेंट्स है वो काउंसलिंग करवा पाते हैं, किसान गरीब वर्ग के जो स्टूडेंट है वही इनमें यहाँ पर एडमिशन लेते हैं। आपको पता है कोई अमीर लड़का तो लेगा नहीं। तो स्टूडेंट सरकार को सोचना चाहिए इन जो काउंसलिंग जो बची हुई है जो फीस है वो तुरंत रिफंड इनको करनी चाहिए स्टूडेंट। इन्होंने आय का इन स्रोत इसे बना रखा है, अभी इनके पोल खुल गई है तो इन्होंने ये बंद कर दिया है दस हज़ार रुपये लेना, केवल पाँच सौ रुपये ले रहे हैं। लेकिन जो भी जिन भी स्टूडेंट्स की fees refund नहीं है तो मैं बड़े अधिकारियों से आग्रह करूँगा कि fees refund बच्चों की जल्द की जाए, क्योंकि बच्चे बहुत डिमोटिव हो रहे हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले इस video को शेयर कीजिए, काफ़ी सारे कमेंट आ रहे थे इसलिए मैंने इस ये video बनाया है। तो प्लीज़ video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा काम करता हूँ। काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे और जो स्टूडेंट नए हैं channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखिए, स्टूडेंट fees refund आपकी होकर रहेगी। इस video में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, वंदे मातरम।